नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल Dream Dose पे। Welcome back to everyone. और आज का ये वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट है क्योंकि हर चीज़ होने के बाद भी अगर कुछ गलतियों से अगर आप इस जॉब से चूक जाते हो तो ये बहुत बड़ी गलती होगी, ठीक है। वीडियो को अंत तक देखना है कि आखिर आपको Document Verification के समय क्या करना है, ए टू जेड चीज़ें मैं कवर करूंगा, क्या ले जाना है, ठीक है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग जो आप लोग मुझे बार-बार पूछ रहे हो उस पर भी हम आ, बात करेंगे, बट उससे पहले पाँच बजे हर दिन आपका लाइव टेस्ट होता है, ठीक है। आप ज़रूर उससे जुड़े, चाहे बीपीएससी दे रहे हो, Enforcement si दे रहे हो या आप दरोगा मेंस दे रहे हो, ठीक है। प्रॉपर एनालिसिस के साथ हम लोग करवा रहे हैं। तो हम लोग बात करते हैं Document Verification का। देखो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो, लास्ट तक नहीं, एक एक चीज़ मैं लिख के कर दिखाऊंगा ताकि आपके दिमाग में कुछ भी चीज़ मिस ना हो, ठीक है। इसलिए मैं स्पेशली लिख लिख के चीज़ों को मैं बताने वाला हूँ, ठीक है। देखो सबसे जो ज़्यादा एक एक पॉइंट्स में बहुत ही बेहतरीन तरीके से क्लियर करूंगा। पहले मैं एडुकेशनल डॉक्यूमेंटेशन आपको क्या चाहिए, ठीक है। उसके बाद आपको एक्स्ट्रा जो भी जातीय आय, ये सब में क्या क्या आपको लेके जाना है, किस तरीके से लेके जाना है, एक एक चीज़ हम लोग बात करेंगे। बट जो सबसे पहला आप लोग का जो डाउट आया है, ठीक है, सर अगर मेरा नाम या मेरे पापा का नाम कहीं मिस हो गया है, मिस इन दी सेंस आपने वहाँ गलत दे दिया है, मतलब आप जब फॉर्म भर रहे थे तो वहाँ आपने गलत दे दिया है, या हो सकता है कि कुछ डॉक्यूमेंट में आपका कुछ गलत है, मतलब किसी एक डॉक्यूमेंट में कुछ आपने और दिया और किसी एक डॉक्यूमेंट में कुछ ही आपने और दिया है, तो इस चीज़ को आप कैसे करोगे। तो याद रखना जब भी इस टाइप के प्रॉब्लम आए कि अगर आपने कहीं डाटा गलत हो गया है तो आप एक बोनाफाइड बना लेना, ठीक है, बोनाफाइड बना लेना। अब बोनाफाइड कैसे बनेगा, तो आप अपने, ठीक है, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है वहाँ का जो आपका कचहरी है वहाँ जाइएगा, किसी भी लॉयर से अगर आप बात करोगे तो आपको एक बोनाफाइड बना के दे देगा जिसमें आपका एक करेक्ट डाटा वो इंक्लूड करके दे देगा। मान लो कि आपके पापा का नाम गलत हो गया, ठीक है, तो आपको वो कुछ डॉक्यूमेंट मांगेगा, प्लस वो थ्रू डीसी मतलब डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर आपको एक प्रॉपर बोनाफाइड बना के दे देगा जो आपको ले जाना पड़ेगा। पहला ये था जो मैंने आपको क्लियर करवा दिया। एक वीडियो इस पे हम और बनाएंगे जिसमें आपको आप जो भी कमेंट करोगे उसका हम लोग डाउट का वीडियो बनाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले बात करते हैं हम लोग को एडुकेशनल, ठीक है, मतलब एडुकेशन, मतलब एडुकेशन से रिलेटेड आपको क्या-क्या ले जाना है। देखो मैं लिख के इसलिए बता रहा हूँ ताकि आप गलती एक भी चीज़ मत करना, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो एडुकेशनल सर्टिफिकेट में आपको क्या-क्या ले जाना है हम लोग वो बात करते हैं, ठीक है। मैं इसको वाइट कर लेता हूँ। देखो तो सबसे पहले जो सबसे इंपॉर्टेंट है आप याद रखना कि जो आपको जितने भी एडुकेशनल, ठीक है, जो भी मैं अभी बताने जा रहा हूं, आपको जब आपका फिजिकल है उसी दिन लेके जाना है। क्या? जिस दिन फिजिकल है आपको उसी दिन लेके जाना है आपका। जैसे आप फिजिकल क्वालिफाई करोगे, जो भी आपके रनिंग और जो भी चीज़ें हैं, उसके बाद आपका Document Verification भी होगा, तो उसी दिन लेके जाना है। देखो सबसे पहले हम लोग टेंथ से स्टार्ट करते हैं, ठीक है, एडुकेशनल क्वालिफाई। तो टेंथ का, ठीक है, आपको टेंथ का क्या ले जाना है याद रखिएगा, एडमिट कार्ड, क्या एडमिट कार्ड आपको ले जाना है, प्लस ये जो एडमिट कार्ड है आपका, ठीक है, जन्म प्रमाण पत्र, मतलब जो आपका डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट है उसका भी ये काम करेगा। तो जन्म प्रमाण पत्र मतलब डेट ऑफ बर्थ जो है, ठीक है, डीओबी, डेट ऑफ बर्थ का जो सर्टिफिकेट होता है उसका भी काम यही करेगा। अगर आपके डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट नहीं है तो वो भी आप बनवा लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ऐसे आपके पास ये होगा भी, ठीक है। तो टेंथ का आपका एडमिट कार्ड ले जाना है, फिर से टेंथ का ही, ठीक है, आपको क्या करना है, आपका मार्कशीट ले जाना है, जो आपको मार्कशीट, जो फाइनल मार्कशीट आपको मिला होगा वो ले जाना है। उसके बाद एक एक चीज़ आप नोट करते जाइएगा। उसके बाद जो आपका पासिंग सर्टिफिकेट होता है, पासिंग सर्टिफिकेट जो आप क्लास टेन पास कर लेते हो तो आपको आ, वो पासिंग सर्टिफिकेट भी कुछ टाइम के बाद आपको प्रोवाइड किया जाता है, तो पासिंग सर्टिफिकेट भी आप ले जाइएगा। तो टेंथ से आपको क्या ले जाना है, आपका एडमिट कार्ड, आपका मार्कशीट और आपका पासिंग सर्टिफिकेट। अगर आपके पास प्रमाण पत्र, जन्म प्रमाण पत्र नहीं भी है, डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट आपका नहीं है, तभी भी टेंथ का सर्टिफिकेट से ही आपका ज, मतलब जो डेट ऑफ बर्थ का सर्टिफिकेट, जन्म प्रमाण पत्र जो है वो आपका हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद हम लोग बात करते हैं क्लास ट्वेल्व का। क्लास ट्वेल्व मतलब क्लास टेन प्लस टू जिसको हम लोग इंटर बोलते हैं, ठीक है। तो उसमें आपको क्या करना है, टेन प्लस टू में अगेन आपको एडमिट कार्ड ले जाना है टेन प्लस टू वाला, ठीक है। उसके बाद आपको टेन प्लस टू का मार्कशीट ले जाना है, ठीक है, जो आपको मिला है। उसके बाद आपको टेन प्लस टू का क्या आपको ओरिजिनल सर्टिफिकेट, हो सकता है ये आपको अभी तक नहीं मिला होगा, अगर नहीं भी मिला है तो कोई बात नहीं है, आप ये चीज़ मेंशन कर सकते हो कि सर मुझे अभी नहीं मिला है, या आप जो स्कूल और कॉलेज में पढ़ते हो वहाँ से आप लिखवा के भी ये चीज़ें रख सकते हो। तो ये है आपका टेंथ का सर्टिफिकेट, ये है आपका इंटर का सर्टिफिकेट। सबका आपको एक क्या करना है, एक ओरिजिनल, ठीक है, आपको ओरिजिनल एक सर्टिफिकेट ले जाना है, ठीक है, प्लस दो जेरोक्स सबका आप करवा लेना, ठीक है, दो जेरोक्स भी आप सबका करवा लेना। तो सबका ओरिजिनल प्लस दो जेरोक्स आप करवा लोगे। अब आते हैं हम लोग, ये तो टेंथ हो गया है, ट्वेल्थ हो गया, यहाँ तक मस्ट है, आप लेके जरूर जाना। अब हायर क्वालिफिकेशन, मान लो कोई लोग ग्रेजुएट है, ठीक है, या कोई लोग पोस्ट ग्रेजुएट है, ठीक है, या आपके पास स्पोर्ट्स का कोई सर्टिफिकेट है, या एनसीसी, एनसीसी आपने रिसेंटली अगर आपने पेपर पढ़ा है तो आप देखोगे कि एनसीसी को इवन दरोगा मेंस जो होगा उसमें भी उनको काफ़ी मतलब एक बेनिफिट इन द सेंस दिया जाएगा। तो अगर आप स्पोर्ट्स से रिलेटेड हो, स्पोर्ट्स का कोई अगर आपके नेशनल या स्टेट लेवल पे कोई सर्टिफिकेट है, आप जरूर लेके जाना, ठीक है, बहुत अच्छा रोल प्ले करेगा। मैं बताता हूँ किस तरीके से। एनसीसी का अगर कोई सर्टिफिकेट है वो लेके जाना, या कोई हायर क्वालिफिकेशन अगर आपने किया है, जैसे आपने ग्रेजुएट किया या पोस्ट ग्रेजुएट किया, आप जरूर लेके जाए। देखो अगर स्पोर्ट्स मतलब सर्टिफिकेट है, डेफिनेटली आपको प्रेफरेंसेस मिल सकते हैं, ठीक है, वो एनसीसी में भी मिल सकते हैं। और हायर क्वालिफिकेशन रहेगा तो मान लो अगर कुछ अगर आपका ऑफिस वर्क हुआ तो आपको ज़्यादा प्रेफरेंस दिया जाएगा। कंप्यूटर का अगर सर्टिफिकेट है वो भी लेके जाइएगा। तो ये सबसे क्या होता है कि आपका प्रेफरेंसेस भी बढ़ जाते हैं, और एक आ, ये भी रहता है कि एक डाटा अगर वो रिकॉर्ड करते हैं तो फ्यूचर प्रेफरेंसेस के लिए भी बहुत ही अच्छा होगा। मतलब फ्यूचर में अगर कुछ होता है, ठीक है, कुछ स्पेशल पोस्ट भी निकलते हैं, तो अगर आपका आ, मतलब डिपार्टमेंट बेसिस पे तो आपको वहाँ प्रेफरेंसेस दिए जाएंगे। तो ये हो गया आपका टेंथ का, ये हो गया आपका ट्वेल्व का, ठीक है। सबका क्या करना है, ओरिजिनल प्लस दो सर्टिफिकेट, ओरिजिनल प्लस दो जेरोक्स लेके जाना है। हायर क्वालिफिकेशन आपके जितने हैं वो भी आप लेके जाइएगा, सर्टिफिकेट सबका, एनसीसी के अगर है आपके पास या स्पोर्ट्स के भी कुछ अगर अच्छे लेवल पे है, ठीक है, स्कूल का नहीं लेके जाना है, ठीक है, स्टेट लेवल पे अगर कुछ अच्छा है तो आप जरूर लेके जाए, इवन डिस्ट्रिक्ट लेवल वाला भी है तो आप जरूर लेकर जाएं। और जैसा कि मैंने बताया, अगर कहीं आपका डाटा में प्रॉब्लम या आपका नाम में कहीं गलत है, ठीक है, मान लो एक आपका जो सर्टिफिकेट उसमें आपका नाम गलत से प्रिंट हो गया, तो उसके लिए आपको बोनाफाइड बना लेना है, जो कि मैंने आपको पहले बताया, ठीक है, समझ में आया, ठीक। अब एक बात जो आप लोग से और बार बार पूछा जा रहा है, ठीक है, अब हम लोग बात करते हैं कि ये तो हमारा एजुकेशनल क्वालिफिकेशन हो गया, एक्स्ट्रा हमें क्या क्या लेके जाना है। तो देखो, पहला आपने जो एप्लीकेशन फॉर्म भरा होगा, पहला जो आपने फॉर्म भरा होगा, सबसे पहला वाला फॉर्म, ठीक है, तो आपको एक रिसिप्ट मिला होगा लंबा सा एप्लीकेशन फॉर्म, जो आपने प्रिंट करके आप अपने पास रखे होगे या आपने साइबर कैफे में कराया तो उन्होंने भी दिया होगा, तो इसको आप अपने साथ रख लीजिएगा, ठीक है। प्लस आपका रिटर्न एग्जाम का, ठीक है, एडमिट कार्ड, वो भी आप अपने साथ रख लीजिएगा। मैं लिख के इसलिए बता रहा हूँ ताकि आपके दिमाग में ये छपे, ठीक है, रिटर्न एग्जाम का एडमिट कार्ड, एप्लीकेशन फॉर्म, ठीक है। उसके बाद, ठीक है, फिजिकल एडमिट कार्ड, तो मतलब जो फिजिकल का एडमिट कार्ड, तो खैर आप निकाल 21 जून से, I think 21 जून है शायद, ठीक है, आप देख लेना एक बार, 3 जुलाई को आपका स्टार्ट हो रहा है आपका फिजिकल, ठीक है, और I think 13 जून था या 14 जून था एग्जैक्टली, आप देख लेना। आपका एडमिट कार्ड जो आपका फिजिकल का एडमिट कार्ड है वो भी आप साथ में तो उसको लेना ही, अगर वो नहीं लोगे तो फिर आपको तो देने ही नहीं मिलेगा। तो फिजिकल का एडमिट कार्ड, रिटर्न का एडमिट कार्ड और आपने जो फॉर्म फिल किया था ये भी ले लेना। अब यहाँ सबसे इंपॉर्टेंट स्टार मार्क जो पॉइंट ये है, ठीक है, कि अगर आप ओबीसी हो, ठीक है, या एससी हो चाहे एसटी हो, अब बिहार में ये भी फर्दर ये हो जाता है, बीसी होता है, ईबीसी होता है, ठीक है, डिफरेंट कैटेगरीज ओबीसी में भी आ जाता है, ठीक है। तो अगर ओबीसी हो, एससी हो, एसटी हो, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा कि अपना आप जाति मतलब कास्ट सर्टिफिकेट, आई सर्टिफिकेट यानी कि इनकम सर्टिफिकेट, उसके बाद आवासीय सर्टिफिकेट यानी कि आपका रेसिडेंटल सर्टिफिकेट, ठीक है, जातीय आय और रेसिडेंटल सर्टिफिकेट आपको बना लेना है, ठीक है। दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट, जो भी चीज़ मैं आपको यहाँ बता रहा हूँ ये बहुत इंपॉर्टेंट है बीसी एंड ईबीसी के लिए, ठीक है। और एससी और एसटी आप ट्राई करना कि ये जो हो आपका ब्लॉक लेवल पे आप बनाना, ठीक है, और नेशनल लेवल पे अगर आप बनाना चाहते हो तो उसको आप फर्दर डिस्ट्रिक्ट में आप उसको ट्रांसफर करोगे, तो जो अगर ब्लॉक लेवल पे आपका बन जाता है तो वो जो होगा आपका बिहार वाला बन जाएगा, ठीक है। तो बिहार वाला में ही एक्चुअली आपका मेंशन होगा कि आप बीसी हो, ईबीसी हो इसमें, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है जो रिजर्व कैटेगरी, ठीक है। और फिर से वही बात बोलूँगा कि हर एक डॉक्यूमेंट जितना भी मैंने बताया, ठीक है, बोनाफाइड एक बार आप चेक कर लेना कहीं आपका कोई गलती तो नहीं है, ठीक है। हर जो भी डॉक्यूमेंट है आपको जब फिजिकल होगा उसी समय लेके जाना। एक चीज़ और करिएगा, ठीक है, आप अपने साथ किसी को लेके जाइएगा, ठीक है, आप अकेले मत जाना। मतलब अगर एक कोई पर्सन है, अगर पूरे अंदर तक अगर आपको घुसने, सबको तो देगा नहीं, स्पेशली आपको देगा, तो आपके साथ एक पर्सन को आप जरूर रखिएगा कि अगर कुछ इमरजेंसी आ गया तो वो कुछ आपका हेल्प कर पाए, और या कुछ छूट गया तो वो घर जा पाए। मतलब एक आदमी को अपने साथ आप लेके जरूर जाइएगा, ठीक है। और एक चीज़, अगर आप डाउट में होगा कि सर अगर आ, कुछ नहीं है तो क्या हमें बनाने का टाइम मिलेगा या वो हमें टाइम देगा, देखो इसका क्या दो रीज़न। अगर आपने मैक्सिमम, अगर आपने सर्टिफिकेट आपके पास है, मान लो कोई एक छोटा सा अगर कोई चीज़ में मिस हो रहा है तो definitely they will give you a proper time. But अगर आप मैक्सिमम सर्टिफिकेट लेके ही नहीं गए हो, ये नहीं है वो नहीं है, तब तो फिर गड़बड़ी हो जाएगी, आपको भगा भी दिया जा सकता है, ठीक है, और आप कुछ कर भी नहीं पाओगे, क्योंकि आपको रीज़न वो उन लोग क्या देंगे कि आप इतना केयरलेस हो कि आपके पास प्रॉपर सर्टिफिकेट नहीं है तो आप क्या पुलिस ज्वाइन करोगे, ठीक है। सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। अगर कुछ भी अगर डाउट हो, आशा करता हूँ मैंने सब चीज़ कवर कर लिया, एक बार हम लोग जल्दी से, ठीक है, देख लेते हैं, ठीक है। कुछ भी डाउट होगा नीचे कमेंट कीजिए। टेंथ में आपका टेंथ का सर्टिफिकेट, ठीक है, टेंथ का मार्कशीट और passing certificate, date of birth का इसी से काम चल जाएगा अगर आपका आ, मतलब जो जन्म प्रमाण पत्र नहीं है, बट I think सबके पास ये हो गई। सबका ओरिजिनल प्लस दो जेरोक्स आपको लेना है। वैसे ही ट्वेल्थ का मतलब इंटर का एडमिट कार्ड, ठीक है, उसका मार्कशीट और ओरिजिनल जो पास सर्टिफिकेट मिलता है। अगर ये नहीं भी है तो कोई बात नहीं, आप लिखा लेना, आप जहाँ से भी पढ़ते हो कि अब ये नहीं आया है, प्रोविजनल भी अगर होगा तो चलेगा। बोनाफाइड जरूर बना लीजिएगा अगर कहीं भी किसी भी डाटा में आपका गलत है, मान लो आपका नाम कहीं गलत हो गया हो या पापा का नाम गलत हुआ तो इसमें आप एक बोनाफाइड आप जरूर बना लेना, ठीक है। अगर हायर क्वालिफिकेशन है तो प्लीज़ आप लेके जाना, स्पोर्ट्स में हो चाहे एनसीसी चाहे कोई हायर क्वालिफिकेशन हो, ठीक है, तो आप जरूर लेके जाइएगा, ठीक है। एक पॉइंट में यहाँ और इंक्लूड करना भूल गया, अगर आपके पास कैरेक्टर सर्टिफिकेट है, ठीक है, कैरेक्टर सर्टिफिकेट है तो वो भी आप जरूर लेके जाइएगा और ट्राई कीजिएगा, अगर नहीं भी है तो बनाने की कोशिश जितना जल्दी हो सके आप जरूर करें कैरेक्टर सर्टिफिकेट, ठीक है। ऐसे ही शायद ना खोजा जाए, ठीक है, बट अगर खोज लिया जाए तो अपने तरफ से चूकना नहीं किसी तरीके से भी, ठीक है। उसी तरीके से एप्लीकेशन फॉर्म, ठीक है, आपका ये मैं बात कर रहा हूँ आप जो एग्जाम का एप्लीकेशन फॉर्म जो आपने शुरू में भरा होगा आपको एक रिसीव मिला होगा, ठीक है। उसके बाद रिटर्न एग्जाम जो आपने रिटन एग्जाम क्वालिफाई किया है, ठीक है, जितने लोग ने उसका एडमिट कार्ड और आपका फिजिकल, ठीक है, जो आप जो फिजिकल देने जाओगे उसका एडमिट कार्ड शायद आप लोगों ने डाउनलोड कर ही लिया होगा। अगर आप रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपको जाति, आय और रेसिडेंटल, ये आपको बनाना है अगर आप रिजर्व कैटेगरी में फॉल करते हो, या कोई और भी ई डब्ल्यू एस हो गया चाहे फ्रीडम फाइटर हो गया, तो उसके जो प्रॉपर डॉक्यूमेंट होते हैं आप वो जरूर बना लें, ठीक है। तो यही था, कुछ भी डाउट हो नीचे बताएगा। चैनल पे नहीं हो तो मेक श्योर आप सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है, ताकि कुछ भी प्रॉब्लम हो आप मुझे नीचे आ, कमेंट करके प्लीज़ मुझे बताइएगा। और अगर आप जॉब दरोगा के लिए प्रिपेयर करो, Enforcement si के लिए या बीपीएससी के लिए या कोई नेशनल लेवल पे, यहाँ बेस्ट कंटेंट आपको प्रोवाइड किया जाएगा एट फ्री ऑफ कॉस्ट, तो मेक श्योर आप सब्सक्राइब कर लिए। And thank you for tuning Dream Dose. हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए। जय हिंद।